नमस्कार दोस्तों, आज 18 जनवरी 2024 की नई न्यूज़ और नए क्वेश्चंस को लेकर आज फिर से हाजिर हैं हम लोग। उम्मीद है पुरानी सारी वीडियोस को आप लोग देख रहे होंगे और थॉरली आप लोगों को क्वेश्चंस, उनसे उनसे रिलेटेड आंसर्स और उनसे रिलेटेड जो न्यूज़ हैं वो सब की सब क्लियर होती जा रही होंगी। आज मैंने जो कुछ क्वेश्चंस रखे हैं वो कुछ इस प्रकार के हैं कि कुछ तो आपके एकदम नई न्यूज़ के हैं और कुछ क्वेश्चंस मैंने रिवीजन के तौर पे उस न्यूज़ के उठाए हैं जो कि हाल फिलहाल चल तो रही है उनके बारे में बातें, लेकिन उनको हम ऑलरेडी कवर कर चुके थे। ठीक है, तो सेम क्वेश्चन नहीं है, क्वेश्चन नए हैं, बट ये है कि कहीं ना कहीं पुरानी न्यूज़ से या फिर करेंटली उन न्यूज़ के बारे में बात चल रही है, फिर कोई नई बात नहीं पता चली होगी, तो आपने उन चीज़ों को कवर किया हुआ है, तो उसका एक रिवीजन टाइप भी आपके लिए हो जाएगा। ठीक है, आइए पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। The first naval bilateral exercise Ayutthaya was organised between India and which country? Okay, options हैं थाईलैंड, ऑस्ट्रेलिया, म्यांमार या फिर बांग्लादेश। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर होगा ये हो जाएगा अयोध्या एक्सरसाइज जो है बेसिकली नेवल एक्सरसाइज तो बता ही दिया गया है, ये इंडिया और थाईलैंड के बीच में होती है। ठीक है, होती क्या है सही बताया जाए तो ये एक्सरसाइज पहली बार हुई है। ठीक है, ये एक्सरसाइज का फर्स्ट एडिशन था, पहली बार हुई है, इसी साल शुरू हुई है, तो इसकी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, इस बात को ध्यान रखिएगा। इसके पहले एक्सरसाइज कभी भी नहीं हुई है, है ना। फर्स्ट एडिशन है इसका, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा यहाँ पे अयोध्या नाम की एक्सरसाइज का इंडिया और थाईलैंड के बीच में। नेवल एक्सरसाइज है, इसका ध्यान रखिएगा। एंड अयोध्या का अगर आपसे मतलब पूछा जाए तो उसका होता है अपराजय। ओके, अपराजय जो है बेसिकली मतलब अनडिफिटेबल, अगर इंग्लिश में आपको मीनिंग पूछा जाता है इस वर्ड का तो। ठीक है, बाकी थाईलैंड की कैपिटल आपको पता ही है, बैंकॉक है। एंड इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन एक जो बनता है वो ये बनता है कि यहाँ पे uh, कौन से जहाज़ ने पार्ट लिया था, तो आईएनएस कुलिश नाम का जो जहाज़ है उसने यहाँ पे पार्ट लिया था, इसको आप ध्यान रखिएगा। ठीक है, आईएनएस कुलिश इंडिया की तरफ से फर्स्ट टाइम एक्सरसाइज में पार्ट ले रहा था और एक्सरसाइज ही फर्स्ट टाइम हो रही है, तो फर्स्ट पार्टीशन जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Where did Dhanu Yatra festival start? Dhanu Yatra festival कहाँ पे चालू हो चुकी है, ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। ऑप्शंस हैं केरला, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु या फिर उड़ीसा। ओके, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा धनु यात्रा फेस्टिवल जो है बेसिकली उड़ीसा का फेस्टिवल है, इसको आप ध्यान रखें। And biggest open air theatre भी इस फेस्टिवल में इंक्लूड किया गया है, इसको ध्यान रखिएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है जो मैंने लिखा है ये भी हो, एक दूसरा क्वेश्चन जो मैंने अभी आपके सामने बोला उसको ध्यान रखिएगा कि सबसे बड़ा एयर थिएटर इस पर्टिकुलर यात्रा में इंक्लूड किया गया है। ठीक है, बिगेस्ट एयर थिएटर। और ये जो फेस्टिवल है ये पूरा इलेवन डेज़ का रहेगा। ठीक है, बुलेटिन पॉइंट्स के हिसाब से बता रहा हूँ मैं आपको। बाकी उड़ीसा की अगर बात करें तो और कौन कौन से त्यौहार हैं जो आपको न्यूज़ में या फिर आपको Current Affairs में देखने को मिलेंगे, वो भी आपको बता देता हूँ। एक होता है रजा पर्व, ठीक है, एक है नवाखाई फेस्टिवल, ओके, एक है आपका बलि यात्रा, एक आपका होता है शीतल शास शीतल सशस्ति पर्व, है ना। एक आपका आता है छऊ महोत्सव। तो ये सारे जो है फेस्टिवल्स हैं उड़ीसा के हैं और ये आपके इंपॉर्टेंट इसलिए रहते हैं कि कभी ना कभी जब ये होते हैं तो इनका न्यूज़ आपके सामने आता है और Current Affairs में भी इनकी इंपॉर्टेंस काफ़ी रहती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। According to NITI Aayog, which state which is the state that has recorded the highest poverty reduction, है ना, सबसे ज़्यादा परसेंटेज वाइज कौन से स्टेट में पॉवर्टी कम हुई है, ये पूछा जा रहा है। ऑप्शंस हैं बिहार, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश या फिर राजस्थान। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा उत्तर प्रदेश। ठीक है, बहुत ही बेहतरीन तरीके से उत्तर प्रदेश ने इस पर्टिकुलर चीज़ में परफॉर्म किया है, है ना, आपके हाईएस्ट पॉवर्टी रिडक्शन शो किया है यहाँ पे। ये किसके हिसाब से ये भी आपको पता होना चाहिए, है ना। यहाँ पे दो चीज़ें आती हैं, जो रिपोर्ट है उसका नाम है मल्टी मल्टी डायमेंशनल गरीब रिपोर्ट, ओके, एंड या फिर इसको जी एम पी आई भी कहा जाता है। जी एम पी आई होता है आपका global multi dimensional poverty index. ठीक है, तो आप जी एम पी आई याद रखें, उसके अंडर जो है M D G P G R भी रहता है। एम डी जी आर मैं आपको बता दिया, मल्टी डायमेंशनल गरीबी report, and G M P I होता है global multi dimensional poverty index. ठीक है, तो उसी के तहत जो है उत्तर प्रदेश ने हाईएस्ट पॉवर्टी रिडक्शन शो किया है। And global multi dimensional poverty index कौन देता है ये अगर आपको ना पता हो तो ये दिया जाता है यू एन डी पी के द्वारा। यू एन डी पी का मतलब है यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम। ठीक है, तो इसको आप ध्यान रखिएगा कि ये जो इंडेक्स है कौन प्रोवाइड करता है, यू एन डी पी प्रोवाइड करती है। ठीक है, एंड uh, चलिए इंडेक्स में क्या क्या चीज़ें फाइंड हुई उसके ऊपर भी कुछ क्वेश्चन आ सकते हैं आपके सामने। तो मैंने ये तो बता दिया कि टॉप पे हमारे उत्तर प्रदेश है, सेकंड नंबर पे था बिहार। ठीक है, बिहार में सेकंड नंबर में सबसे ज़्यादा गरीबी कम हुई है, सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश में कम हुई, उसके बाद बिहार में कम हुई। थर्ड नंबर पे है एमपी यानी कि मध्य प्रदेश। ठीक है, बाकी ये जो इंडेक्स है ये कितने ईयर्स का काउंट करके बताता है, कितने ईयर्स की रिपोर्ट लेके बता रहा है, ये इन टोटल नाइन ईयर्स का पूरा जो कंट्रोल है, जो भी आपका जनसंख्या के हिसाब से जो पोर्टल्स बनते हैं। ओके, थर्ड नंबर पर रहा मध्य प्रदेश, जैसे कि मैंने आपको बताया। बाकी नाइन इयर्स का ये मैं आपको बता रहा था। एंड uh, यहाँ पे ओके, तो ट्वेंटी फोर पॉइंट एट करोड़ लोग पॉवर्टी से बाहर आ गए, यानी गरीबी से बाहर आ गए। उत्तर प्रदेश में कितने लोग, इसका आंकड़ा आपसे पूछा जा सकता है, ट्वेंटी फोर पॉइंट एट करोड़ लोग। ठीक है, इसीलिए उत्तर प्रदेश नंबर वन पे रहा इस इंडेक्स में। एंड uh, अगर डिक्लाइन की बात की जाए, कितने परसेंट से डिक्लाइन हुआ है उत्तर प्रदेश में, तो सेवनटीन पॉइंट एट नाइन परसेंट से गरीबी कम हुई है। ठीक है, बाकी अगर नीति आयोग की बात किया जाए, आपको फुल फॉर्म पता ही है, हमने कई बार इन सबको डिस्कस किया हुआ है, यहाँ पे एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ आपके लिए। नीति का फुल फॉर्म है national institution for transforming India, ठीक है। प्रेसिडेंट या हेड की अगर बात होती है तो होते हैं हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी, है ना। वाइस प्रेसिडेंट की अगर बात किया जाए, है ना, तो वो होते हैं हमारे डॉक्टर सुमन के बेरी। सीईओ की अगर बात किया जाए नीति आयोग की, तो वो हैं बी वी आर सुब्रमण्यम, है ना। तो ये सब चीज़ें आपको पता है, मैंने एक बार यहाँ से फिर से आपके लिए रिपीट कर दिया है। चलिए इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है हमारे सामने, कह रहा है what is sorry after whom was the name of Jhelum stadium changed in Kashmir. Kashmir में झेलम स्टेडियम नाम का जो मतलब जो स्टेडियम है इसका नाम झेलम था, उसका नाम किसके नाम के हिसाब से चेंज कर दिया गया है? ओके, ऑप्शंस हैं Sachin Tendulkar, option B Narendra Modi, option C Bipin Rawat, option D Atal Bihari Vajpayee. ठीक है, तो झेलम स्टेडियम जो है उसका नाम बेसिकली अब बिपिन रावत जी के नाम पे चेंज हो जाएगा, तो ऑप्शन सी यहाँ पे सही है। ठीक है, एंड uh, इसमें अगर मैं आपको बताऊं तो बिपिन रावत जिनको आइडिया ना हो, वो इंडिया के फर्स्ट सीडीएस थे। सीडीएस का मतलब है चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, ठीक है, उसका ध्यान रखिएगा। साथ ही साथ इनसे रिलेटेड और भी कई सारी न्यूज़ हैं जो कि हमने कवर की थी, हो सकता है आपने वीडियो देखी हो या हो सकता है आपने मिस आउट किया हो, तो मैं आपको यहाँ पे एक बार रिवाइज़ करा देता हूँ बिपिन रावत जी से रिलेटेड और क्या क्या चीज़ें हैं जो कि करंट अफेयर के हिसाब से इंपॉर्टेंट है, है ना। एक तो आपको ये स्टेडियम का क्वेश्चन आ गया, बाकी बिपिन रावत मैंने आपको बता दिया इंडिया के फर्स्ट सीडीएस थे, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, है ना। साथ ही साथ नेपाल के श्री मुक्तिनाथ टेम्पल में, ध्यान से सुनिएगा, नेपाल के श्री मुक्तिनाथ टेम्पल में एक बेल लगाई गई है, एक घड़ी लगाई, सॉरी घंटी लगाई गई है उनके ऑनर में। ओके, तो उस बात को आप ध्यान रखिएगा कि किसके ऑनर में नेपाल के मुक्तिनाथ टेम्पल में घंटी लगाई गई थी, विपिन रावत जी के नाम पे, ठीक है, ऑनर में बेसिकली। एंड अरुणाचल प्रदेश में एक कैंप स्टार्ट हुआ था जो कि इनके नाम के ऑनर में स्टार्ट किया गया था, बिपिन रावत जी के नाम पे, ठीक है। एंड uh, साथ ही साथ uh, उत्तर प्रदेश के मैनपुरी सैनिक स्कूल का जो नाम है वो भी इन्हीं के नाम के हिसाब से रखा गया है, ठीक है। मैनपुरी सिटी के जो सैनिक स्कूल है उसका नाम भी बिपिन रावत जी के नाम पे ही रखा गया है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो बनता है वो ये है कि इनके नाम की, इनके ऊपर एक बुक निकली थी, बुक का नाम था Bipin the man behind the uniform. Okay, book का नाम सुनिएगा ध्यान से, Bipin the man behind the uniform. Okay, इनकी ऑथर थी रचना बिष्ट रावत, ठीक है। तो आपको ये रिलेटेड क्वेश्चन जो बिपिन रावत जी से रिलेटेड क्वेश्चन करंट अफेयर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बनते हैं वो मैंने आपको यहाँ पे कवर कर दिए हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
Which operation was launched by the Indian Army to eliminate terrorist in Jan 2024? ठीक है, पहला ऑपरेशन जो लॉन्च हो चुका है, है ना, हर साल कई ऑपरेशन लॉन्च होते हैं। पहला ऑपरेशन जो जैन 2024 में लॉन्च हो गया टेररिस्ट को एलिमिनेट करने का इंडियन आर्मी की तरफ से, ऑपरेशन का नाम आपसे पूछा जा रहा है। ऑप्शन है हमारे सामने, ऑपरेशन, ओके, ऑप्शन है हमारे, ऑप्शन ए है ऑपरेशन सर्वशक्ति, ऑप्शन बी है ऑप्शन ऑपरेशन आहात, ऑप्शन सी है operation cold air, operation D है ऑपरेशन, सॉरी ऑप्शन डी है ऑपरेशन अवेलेबल। ओके, तो बेसिकली ये ऑपरेशन जो स्टार्ट हुआ है इसका नाम है ऑपरेशन सर्वशक्ति, यानी कि ऑपरेशन आपका ऑप्शन ए। ओके, एंड ये सही बात है, टेररिस्ट को एलिमिनेट करने के लिए ऑपरेशन किया गया है, बट आपको पता होना चाहिए कि किस एरिया में किया गया है। ठीक है, पीर परांजल एरिया जो है, पीर परांजल रेंजेस जो है हमारे, है ना, माउंटेन प्लेट्यूज रेंजेस पीर परांजल की, उस एरिया की यहाँ बात हो रही है। तो आपको एरिया का नाम पता होना चाहिए कि कौन से एरिया में ऑपरेशन स्टार्ट किया गया है, है ना, पीर परांजल रेंजेस, किसके लिए, टेररिज्म को ख़त्म करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Where was the India International Science Festival 2023 organised? India का इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल कहाँ ऑर्गेनाइज किया गया 2023 में, ये पूछा जा रहा है। ऑप्शंस हैं उत्तर प्रदेश, पंजाब, लद्दाख या फिर हरियाणा। ओके, तो इसका जो राइट आंसर होगा ये हो जाएगा हरियाणा। ओके, ऑप्शन डी एकदम सही जवाब है इसका। ओके, एंड इसी के साथ अगर बताऊं तो ये जो है नाइन्थ एडिशन का फेस्टिवल था, है ना, नाइन्थ एडिशन था किसका, Indian International Science Festival. Edition का मतलब होता है, जिनको अगर डाउट हो कि नौवीं बार मनाया गया था। ठीक है, एंड इसमें टोटल 22 कंट्रीज़ ने पार्टिसिपेट किया था, इस बात को भी ध्यान रखिएगा कितनी कंट्रीज़ ने पार्टिसिपेट किया था। और इस फेस्टिवल की जो थीम थी वो थीम थी science and technology public outreach in Amrit Kaal. ठीक है, थीम को ध्यान से सुनिएगा, हल्का सा वर्ड भी इधर उधर अगर होता है तो आपकी थीम चेंज हो जाती है और मतलब चेंज हो जाता है, तो एग्जैक्ट वर्ड्स ध्यान रखिएगा। थीम थी science and technology public outreach in Amrit Kaal. ठीक है, बाकी India national international space science sorry India International Science Festival की यहाँ बात हो रही है, तो इससे रिलेटेड और जो डेज हैं या फिर चीज़ें मनाई जाती हैं वो आपको पता होना चाहिए। जैसे कि हरियाणा की अगर बात करूँ मैं, हरियाणा में क्योंकि ये फेस्टिवल ऑर्गेनाइज हुआ था, तो हरियाणा में एक और चीज़ होती है, वो आपका हरियाणा के कुरुक्षेत्र इला, इलाके में होती है इंटरनेशनल गीता महोत्सव। ठीक है, उसका ध्यान रखिएगा, हरियाणा के कुरुक्षेत्र इलाके में इंटरनेशनल गीता महोत्सव भी मनाया जाता है। ठीक है, बाकी हरियाणा में एक चीज़ और होती है, सूरज कुंड मेला, है ना, जो कि अभी सेकेंड फरवरी से स्टार्ट होगा, जिसमें कि प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी भी अटेंड करेंगी, ठीक है। और थर्टी सेवन ईयर्स के हिस्ट्री में चौथी बार होगा कि प्रेसिडेंट खुद जाके अटेंड करेंगी फेस्टिवल को, मेला को, ठीक है। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू इस बार अटेंड करेंगी एंड फोर्थ टाइम होगा कि अटेंड करेगा कोई प्रेसिडेंट, ओके। सेकेंड फरवरी को स्टार्ट होगा सूरजकुंड मेला हरियाणा में, उसका ध्यान रखिएगा। बाकी साइंस की बात हो रही है तो नेशनल साइंस डे आपको पता होना चाहिए। नेशनल साइंस डे होता है ट्वेंटी एट्थ फरवरी को। और वर्ल्ड साइंस डे की अगर बात करें तो वर्ल्ड साइंस डे मनाया जाता है दस नवंबर को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। Which series won the Emmy Awards for the best drama series at seventy fifth Emmy Awards 2024? Emmy Awards basically जिनको आइडिया ना हो वो टीवी इंडस्ट्री का टॉप अवार्ड माना जाता है, ठीक है। टीवी इंडस्ट्री में काफ़ी ऊंचा दर्जा है इसका, जैसे कि मूवीज़ में ऑस्कर्स हैं और म्यूजिशियंस के लिए ग्रैमीज़ जितना इंपॉर्टेंस रखता है, है ना, म्यूजिशियंस के लिए ग्रैमीज़ एंड मूवीज़ उस सिनेमा के लिए ऑस्कर, उसी तरीके से टीवी इंडस्ट्री के लिए एमी अवार्ड भी बहुत अहमियत रखता है, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन आपके सामने ये चीज़ आ गई है कि सेवेंटी फिफ्थ था ये, तो सेवेंटी फिफ्थ एडिशन हो गया। कहाँ पे हुआ था अगर क्वेश्चन आता तो होता कि आपका लॉस एंजलिस में हुआ था, ठीक है, अमेरिका के लॉस एंजलिस सिटी में। बाकी इसका जो आंसर होगा ऑप्शंस वाइज अगर पहले पढ़ देता हूँ आपके लिए, ऑप्शंस हैं सक्सेशन, द बियर, बीफ या फिर एंडोर। तो सक्सेशन जो है राइट आंसर हो जाएगा, ड्रामा सीरीज को पूछा जा रहा है इसके लिए, ठीक है। अगर बेस्ट कॉमेडी का पूछते हैं तो उसका ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होता है, इसका ध्यान रखिएगा। एमी अवार्ड्स अगर द बेस्ट कॉमेडी सीरीज का पूछा जाता है तो द बियर होगा। यहाँ क्वेश्चन मैंने डाला था बेस्ट ड्रामा सीरीज का, तो आंसर है सक्सेशन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। Who conducted the first human trial of Nipah virus vaccine? Okay, options हैं Harvard University, Oxford University, Yale University या फिर पेकिंग यूनिवर्सिटी। ओके, तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने फ़िलहाल ह्यूमन ट्रायल चालू कर दिया है निपा वैक्स वायरस वैक्सीन का, ठीक है। इससे रिलेटेड अगर मैं आपको बताऊं तो ये जो ट्रायल चालू किया है इन्होंने, इसमें बेसिकली इन्होंने अठारह से लेके मतलब एटीन ईयर्स से लेके फिफ्टी फाइव ईयर्स के बीच में ह्यूमंस को सेलेक्ट किया है और इसी कैटेगरी में ये लोग टेस्टिंग कर रहे हैं फ़िलहाल, ठीक है।
एटीन ईयर्स से छोटों की अभी टेस्टिंग नहीं हुई है और ना ही फिफ्टी फाइव ईयर्स से बड़ों की हुई है। जो मिड का एज है हमारा, मिड, मिड वाला पार्ट, एटीन ईयर्स से लेकर फिफ्टी फाइव ईयर्स तक के बीच में जो है टेस्टिंग स्टार्ट कर दी गई है। तो ये आप ध्यान रखिएगा कि फर्स्ट ट्रायल जब स्टार्ट हुए थे तो इसमें कौन सी एज की कैटेगरी को उठाया गया था, एटीन से फिफ्टी फाइव। ओके, बाकी वायरस जो है कहाँ स्टार्ट हुआ था, अगर इसका क्वेश्चन आता है ये पर्टिकुलर वायरस, तो ये मलेशिया के निपाह सिटी में स्टार्ट हुआ था, जिसकी वजह से इसका नाम भी पड़ा है निपाह वायरस। ठीक है, तो वहीं पे ये स्टार्ट हुआ था। एंड इंडिया की अगर बात करेंगे, इंडिया में फर्स्ट टाइम कहाँ पाया गया था, तो इंडिया में केरला की स्टेट में पाया गया था। ठीक है, केरला में सबसे पहले इसकी बेसिकली ये हुआ था कि केरला में है ये वायरस, है ना, पाया गया जो। चलिए, बाकी यहाँ पे वैक्सीन की जो है फर्स्ट ट्रायल स्टार्ट हो ही गई है, ह्यूमन ट्रायल्स। उम्मीद है कि बहुत जल्दी इसका जो है समाधान भी निकल आएगा और वायरस की वैक्सीन बन के रेडी हो जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Trinidad and Tobago's first prime minister of Indian descent Basdeo Panday had passed away. What is the capital? Trinidad, Trinidad और टोबैगो के जो पहले प्राइम मिनिस्टर थे वो इंडियन डिसेंडेंट थे। ठीक है, तो उनका वो उनका नाम दिया हुआ है वासुदेव पांडे, तो वो उनकी डेथ हो गई है। तो वो कौन, तो आपका कैपिटल पूछा जा रहा है ट्रिनिडैड एंड टोबागो का। ठीक है, देखिए इस तरह से रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं। न्यूज़ आपके सामने लिखी हुई है, लेकिन क्वेश्चन उसने क्या डाला है कि इसकी कैपिटल क्या है। खैर ऑप्शंस हैं, option A Dakar, option B Belgrade, option C Port of Spain, option D Bratislava, Bratislava sorry Bratislava. Okay, and इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा हमारा पोर्ट ऑफ स्पेन। ठीक है, जब यूएन का पार्ट बना था ट्रिनिडैड और टोबैगो, तब भी मैंने आपको इसके बारे में बताया था डिटेल में सारी चीज़ें। तो यहाँ पे आपको पोर्ट ऑफ स्पेन ही मैंने उसको बताया था। यहाँ मैं फिर से इसका क्वेश्चन डाला है क्योंकि यहाँ पे अभी भी इनकी डेथ हुई है और रिलेटेड क्वेश्चंस बनते हैं। ठीक है, बाकी करेंटली अगर प्राइम मिनिस्टर का क्वेश्चन अगर आता है कि अभी प्राइम मिनिस्टर कौन है, है ना, तो अभी प्राइम मिनिस्टर हैं हमारे कीथ रॉली। ठीक है, बाकी ट्रिनिडैड और टोबैगो किस तरह कौन से एरिया की कंट्री है, तो सदर्न मोस्ट कैरेबियन कंट्री है, इसको ध्यान रखिएगा। ठीक है, southern most Caribbean country. Next question की तरफ चलते हैं।
तो है या संक्रांत
India signs bilateral Hajj agreement 2024 with Kingdom of Saudi Arabia KSA. A total quota of dash pilgrims from India has been finalized for Hajj 2024. है ना, कितने श्रद्धालु यानी कि जो डिवोटीज़ हैं जाएंगे हज के लिए, तो इसका कोटा डिसाइड हो गया है एंड अग्रीमेंट भी हो गया है किसके साथ, Kingdom of Saudi Arabia KSA के साथ। तो ये फुल फॉर्म भी ध्यान रखिए, कई बार केएसए का फुल फॉर्म भी आपको क्वेश्चन में अलग से पूछा जा सकता है। ठीक है, बाकी ऑप्शन है हमारे सामने one lakh seventy five thousand twenty five, one lakh seventy one thousand twenty five, one lakh seventy two thousand twenty five या फिर one lakh seventy three thousand twenty five. ठीक है, फिर इन द ब्लैंक्स का क्वेश्चन टाइप है ये। इसका जो राइट आंसर है वो है one lakh seventy five thousand twenty five pilgrims. ठीक है, बाकी इसमें दो तरीके से जो है एक्सेप्टेंस होगी पिलग्रिम्स की। आ, एक आपकी होगी through Haj committee of India. ठीक है, इस बात को ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बता रहा हूँ। नंबर्स में एक तो टोटल नंबर्स आपको बता दिए कि टोटल कोटा कितने का है, उसमें दो तरीके से डिवाइड हुए हैं, वो आपको इंडिविजुअल पता होनी चाहिए वैल्यूज़। तो हज कमेटी ऑफ इंडिया के थ्रू कितने लोग जाएंगे और हज ग्रुप ऑपरेटर्स के थ्रू कितने लोग जाएंगे, उसको ध्यान से सुनिएगा। हज कमेटी ऑफ इंडिया के थ्रू जाएंगे one lakh forty thousand twenty. Okay, numbers में अगर मैं बोलूँ one four double zero two zero. ठीक है, और हज ग्रुप ऑपरेटर्स की तरफ से जाएंगे, अब अलाउड हैं थर्टी फाइव थाउजेंड फाइव, यानी कि three five double zero five. Okay, बाकी ये जो अग्रीमेंट साइन हुआ है ये किसने किसने किया है, है ना, ऐसे तो इंडिया और इसने किया है, क्या बोलते हैं, सऊदी अरेबिया ने, but exactly as a person वहाँ कौन अटेंड करने गया था, है ना, कौन कौन से मिनिस्टर से आपको पता होना चाहिए। तो अग्रीमेंट साइन हुआ है श्रीमती स्मृति जुबीन ईरानी, है ना, स्मृति ईरानी जी एंड वी मुरलीधरन के द्वारा, ठीक है, इंडिया की तरफ से। तो श्रीमती स्मृति जुबिन ईरानी कौन है? Minister of for women and child development and minority affairs, है ना। जिनको नहीं पता उनके लिए बता रहा हूँ, रिपीट कर देता हूँ एक बार। Minister for women and child development and minority affairs. बाकी श्री वी मुरलीधरन जो उनके साथ गए थे वो कौन है, अगर आपको ना पता हो तो वो हैं minister of state for external affairs and parliamentary parliamentary affairs. ठीक है, minister of state for external affairs and parliamentary affairs. इन्होंने ये साइन किसके साथ किया? दूसरी तरफ से कौन थे? सऊदी अरेबिया की तरफ से वो थे हाइनेस डॉक्टर तौफिक बिन फवा फौजान अल राबाइया।
गिरने का मतलब है कहाँ जाके क्या नहीं।
Okay, doctor Tawfiq bin Fawzan Al Rabiah.
अब हमारे इधर गिर गया क्या था गए होंगे अभी तो वही था
Okay, ये कौन है? Minister of Hajj and Umrah, K S A की तरफ से।
पता नहीं चलता है ना।
ठीक है, के एस ए का वो आपको पता ही है। बाकी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और जो इसका बनता है वो ये बनता है कि कौन से जगह में जो है ये एग्रीमेंट साइन हुआ, तो ये जेडा सिटी में साइन हुआ है। ओके, जेडा अगर आपको प्रोनाउंसिएशन में नहीं समझ में आ रहा हो तो स्पेलिंग होगी J E double D A H. Okay, J E double D A H, Jeddah city जो है वहाँ पे ये साइन हुआ है, तो इसका आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। In which city Sarbananda Sarbananda Sonowal chaired the first inland waterways development council meeting. देखिए ये भी एक ऐसी मीटिंग है जो फर्स्ट टाइम हो रही है और एक एक्सरसाइज हुई थी जो कि मैंने आपको बताया कि फर्स्ट टाइम हुई है, और यहाँ पे एक मीटिंग है जो कि फर्स्ट टाइम हुई है, इसको भी ध्यान रखिएगा। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कहाँ पे हुई है पूछा जा रहा है और कौन इसको चेयर कर रहा था, सर्बानंदा सोनोवाल, तो इसको आप ध्यान रखिएगा। ऑप्शंस हैं, ऑप्शन ए है प्रयागराज Uttar Pradesh से, या फिर जयपुर राजस्थान में, या फिर कोलकाता वेस्ट बंगाल में, या फिर मथुरा जो कि Uttar Pradesh में है। ओके, इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा कि inland waterways development council meeting पहली बार जो हो रही है वो कहाँ पे हुई है, Kolkata, option C West Bengal में। ठीक है, एंड uh, सर्बानंदा सोनोवाल जिनको ना पता हो, ये हैं minister of ports shipping and waterways and AYUSH, AYUSH जो ऑर्गेनाइजेशन है उसके भी। ठीक है, एंड ये मीटिंग कब हुई अगर क्वेश्चन आता है एग्जैक्ट डेट के हिसाब से कहाँ पे हुई तो बता दिया हमने, कब हुई अगर क्वेश्चन आता है तो January eighth two thousand twenty four को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। Ganga Sagar mega Mela is a mela held every year in which state? Options हैं केरला, राजस्थान, Uttar Pradesh या फिर वेस्ट बंगाल, है ना। कई लोगों की मांग है, कई मिनिस्टर्स की भी ये डिमांड है सरकार से कि गंगा सागर मेला को जो है नेशनल मेला के तौर पे एक उपाधि या एक ऑनर दिया जाए, है ना। इसके चलते जो है क्वेश्चन यहाँ पे आपके सामने आया है। तो गंगा सागर मेला कहाँ मनाया जाता है? ये है आपका वेस्ट बंगाल में। ठीक है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। कौन सी जगह पर मनाया जाता है अगर पूछा जाए तो ये मनाया जाता है सागर द्वीप पे। इंग्लिश में अगर आपको आपको ऑप्शन आएगा तो हो जाएगा सागर आइलैंड।
ठंडी भी है अभी जैसा करेंगे वैसा करना पड़ेगा।
ठीक है, तो सागर द्वीप या सागर आइलैंड, यहाँ होता क्या है तो इस आइलैंड पे बेसिकली ये किस कौन से एरिया के पास है, यहाँ पे बेसिकली जो गंगा रिवर है वो बे ऑफ बंगाल में मिल जाती है। ठीक है, तो उसी एरिया को कहते हैं गंगा सागर और उसी चीज़ को सेलिब्रेट किया जाता है यहाँ पे गंगा सागर मेला में। ठीक है, और भी कई सारे यहाँ पे आर्ट एंड क्राफ्ट्स की चीज़ें भी हर बार न्यू आइटम्स आपको देखने को मिलती हैं जो कि कंट्री में अलग अलग एरिया से बन के आती हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। Fino Payments Bank has applied to the Reserve Bank of India RBI seeking a small finance bank license. License मांग रहे हैं स्मॉल फाइनेंस बैंक का, है ना, उसके अलग अलग कैटेगरीज बन जाती हैं। कौन मांग रहा है? फिनो पेमेंट्स बैंक मांग रहा है, इसको भी ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन है हमारे सामने, Fino Payments Bank started operation in which year? कब से इन्होंने काम करना चालू किया है ऑपरेशंस, है ना। चलिए इसके जो ऑप्शन है हमारे सामने वो है 2011, 2012, 2017 या फिर 2019।
ठीक है, तो इन्होंने काम करना चालू किया था 2017 में। ठीक है, अगर आपके मन में ये क्वेश्चन आ रहा है कि ये क्वेश्चन अब, अब हम क्यों करा रहे हैं जब 2017 में इन्होंने ऑपरेशन चालू किया था, ये हम क्यों पूछ रहे हैं, वो इसीलिए क्योंकि इन्होंने लाइसेंस अभी मांगा है, है ना, एक दिन पहले ही इन्होंने लाइसेंस मांगा है जो कि न्यूज़ में आया। और इसीलिए मैं आपको कहता हूँ कोई भी क्वेश्चन रैंडमली आपके सामने नहीं आएगा, वो कहीं ना कहीं किसी ना किसी चीज़ से रिलेट कर रहा होगा, तो इसलिए आपको हर चीज़ को ध्यान से पढ़ना ज़रूरी है। चलिए, इसकी अगर मैं बात करूँ फिनो बैंक पेमेंट्स बैंक के बारे में, तो इसका हेडक्वार्टर है आपका जुई नगर में, जो कि नवी मुंबई में है।
वो बना वो कर
ठीक है, जुई नगर इलाके में है जो कि नवी मुंबई में है।
लेकिन थोड़ा वो तो टाइम ही नहीं देता ना वो तो जाता है आठ बजे सात आठ बजे।
ठीक है, बाकी इसकी जो पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है वो है हमारी फिनो पेटेक।
रोज जो है साठ किलोमीटर आना जाना।
ठीक है, फिनो पेटेक जो है इसकी पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है, मतलब जो इसके ये कंपनी का विद इन ये बैंक जो है कोई ऑर्गेनाइजेशन के अंडर है, तो वो ऑर्गेनाइजेशन का नाम है फिनो पेटेक और बैंक का नाम है Fino payments bank.
पड़ जाता है आना जाना। हाईवे से जाना आना वो भी तो टेंशन ही रहता है।
Okay, and, uh, ये इसका जो फाउंडेशन डेट अगर आपसे पूछा जाता तो वो था 23 जून 2007।
तो इसलिए वो तो आना तो वाले दिन अपना दोनों लोग मिल के करते हैं लेकिन
ओके, ध्यान से सुनिएगा, 23 जून 2007। ऑपरेशन का क्वेश्चन डाला था तो ऑपरेशन है 2017 से स्टार्ट हुआ है।
पाँच जाना है सुबह इनका भी ड्यूटी रहता है।
ठीक है, ओनर की अगर बात की जाए कि फिनो पेमेंट्स बैंक की ओनर कौन है, तो वो है हमारे मनीष खेरा।
किचन का काम करते
ठीक है, मनीष खेरा। सीईओ की अगर बात की जाए तो सीईओ है ऋषि गुप्ता।
जैसे हो रहा है वो तो बस चल रहा है काम
ठीक है, तो इस चीज़ों को ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। Which company has launched an initiative to skill 1 lakh developers in India in the latest AI technology and tools?
है।
1 lakh developers को सिखाने के लिए, स्किल करने के लिए, बेसिकली बेटर बनाने के लिए किसमें लेटेस्ट एआई टेक्नोलॉजी और टूल्स में किस कंपनी ने इनिशिएटिव लॉन्च किया है?
टाइम होता था
ऑप्शंस हैं टीसीएस, आरआईएल, मेटा या फिर माइक्रोसॉफ्ट।
बाहर का भी आयुष भाई कुछ भी काम नहीं बाहर का।
ओके, तो ये बेसिकली किया है हमारे माइक्रोसॉफ्ट जी ने।
कभी करना
ठीक है, माइक्रोसॉफ्ट कंपनी की तरफ से ये इनिशिएटिव चालू होगा। एंड, uh, माइक्रोसॉफ्ट से काफ़ी सारी चीज़ें मैं बता चुका हूँ, है ना, बहुत सारी चीज़ें आपको पता है, कब स्टार्ट हुआ, कौन ओनर था, सीईओ आपको पता है जैसे सत्य नडेला है, तो हम लोग काफ़ी बार इसको डिस्कस कर चुके हैं, तो हम यहाँ पे डिटेल में फिर से नहीं जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। बाकी ये न्यूज़ आप ध्यान रखिएगा किसने स्टार्ट किया है, इन माइक्रोसॉफ्ट ने स्टार्ट किया है। Who has been appointed as secretary railway board? Options हैं पुनीत विद्यार्थी, अरुणा नायर, सत्यप्रकाश पाठक, गिरीश चंद्र मुर्मू।
करिए। ठीक है आप करो काम इधर का ही कोई नहीं
ओके, तो इसका जो राइट आंसर है वो है अरुणा नायर। अरुणा नायर जी को सेक्रेटरी के ओहदे पे अपॉइंट कर दिया गया है। ठीक है, उन्होंने इमीडिएटली काम भी चालू कर दिया है।
ठीक है फिर बाद में
and railway board की। बाकी इसके पहले वो क्या थी, अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि इसके पहले उनकी क्या पोस्ट थी, तो वो थी R I R P S officer, जो कि 1987 बैच से हैं। ये ये हैं कौन से बैच से? 1987 बैच से हैं। और ये थी क्या? I R P S officer. I R P S जिनको ना पता हो, फुल फॉर्म होता है इंडियन रेलवे पर्सनल सर्विसेज, ठीक है। साथ ही साथ ये पी सी पी ओ भी थी, किसमें? ईस्ट रेलवे में। ओके, पी सी पी ओ थी ईस्ट रेलवे में। पी सी पी ओ का मतलब है प्रिंसिपल चीफ पर्सनल ऑफिसर, ठीक है। तो इस बात इन बातों का ध्यान रखिएगा। बाकी चलिए आज के लिए इतने क्वेश्चंस हो गए हमारे सारे। एंड uh, कोई भी आपको रिलेटेड क्वेरी हो, क्वेश्चन से रिलेटेड, कोई आपको न्यूज़ ऐसी लग रही हो कि आपको चाहिए कि डिटेल में और ज़्यादा पढ़ाना चाहिए, या फिर आपको लग रहा है कि कोई ऐसा क्वेश्चन जो आपको लगता है कि इसको और थोड़ा सा आपको चाहिए, या रिवीजन की आपको कोई वीडियो चाहिए, कोई भी आपका इस तरह से कोई कमेंट हो, कोई क्वेरी हो, तो आप इन नंबर से फ़ोन करके बता सकते हैं, या फिर आप वीडियो में कमेंट भी कर सकते हैं नीचे, ठीक है। चलिए कल मिलते हैं नई वीडियो, नए क्वेश्चंस और नई Current Affairs के साथ। ओके, तब तक उम्मीद है कि आप इनको पढ़ेंगे, इन टॉपिक्स को ख़त्म करेंगे, और ताकि कल जब हम आएँ तो आपको सही की सारी चीज़ें फिर से नए सिरे से मिलें और पुरानी सारी चीज़ें आपको याद रहें, है ना। Thank you very much, see you in our next class.